मेरे इद की कपड़े कब लाएंगे तो ले आंगा ना अभी इद में दफ दिन रहते हैं चाई की पत्ती खतम हो गिया और आटा भी खतम है जाओ कोई काम देखो चार पैसे मेज जाएं तो बुखेद ना नमरे लुख जानती तो आज करोना वेरिस की वज़ा से काम बंद हो गी है फिर बीठे के दार साथ के पास जाओना शायद कोई काम मिल जाए ख़र दफ़ा तो जा चुका हूँ अबबा मेरे इत्की कपड़े का बनाएंगे अबी इत्की कपड़े का बनाएंगे अबी इत्मे तरस दिन रहते हैं अबी इत्की कपड़े का बनाएंगे आओ खेरियत है साब जी घर में राशन बिलकल खतम हो गया है मिरबानी करें कोई काम दें फिदू तु मैं कितनी दहों बता चुका हूँ इस बैमारी की वज़ा से मेरा लाखों का नुक्सान हो रहा है और तुम्हें अपने पांसों के पड़ी हुई है बहुत ठीक है साब लेकन दूा करो ये बैमारी खतम हो जाए और सब कबला हो जाए आप जी कुछ पैसे दार दे दें बाद मैं वापस कर दूँगा नहीं भाई नहीं बहुत बुरे अलाचार रहे हैं मेरे पास गंजाईश नहींगे हम इस बिमारी से मरें या ना मरे बूग से ही मर जाएंगे ओ मीदू क्या अले बचे रहते ठीक है जी मस्तूर जी क्या बात आया कोई परिशानी तो नहीं है मस्तूर जी वो क्या कुछ नहीं मस्तूर जी क्या काट है कि दार थाब में साफ इंकार कर दिया उतार पैसे मांगे लेकर वो भी नहीं क्या होगा क्या करूं अल्ला तुम ही कोई विसीला नकाल पीदू बहुत भाईशान था बिचारे कट काम दंदा भी रुका हुआ है मीदू गार पही हो कि अ कर दो हो अजी आयो मास्टर साथ खैर है आप यहां मेरे गर तुम्हारी अमानत मेरे पास जी वो देने आया मेरी अमानत ये क्या मास्टर जी ये अमानत तुम्हारी अल्ला ने मेरे पास लखवाई थी और बास कुछ कहने की जरूरत नहीं बहुत बहुत शुक्री का मास्टर जी अल्ला आपको स्लामोत रखे अल्ला तेरा शुकर है अपा मेरे कपड़े ले आए आप उतर ले आया मेरे कपड़े किदर आए देता हूं ना और ये तमहारे जूते और ये मेरे प्यारी पेटी पुश्रा और ये पुश्रा तुमा तुमारे लिए झाल झाल